नमस्ते इंडिया, नमस्ते पहाड़। आप देख रहे हैं पहाड़ी यार देवभूमि uttarakhand की इन हसीन वादियों से। तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूं कि uttarakhand में जो है बाघ जैसे तेंदुआ या बाघ कह लो आप, बाघ को कैसे पिंजरे में कैद किया जाता है, उसके लिए क्या मतलब इक्विपमेंट यूज़ किया जाता है। तो चलिए आज जो है वन विभाग वालों ने ना यहाँ पे एक पिंजरा लगा रखा है और उसे मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना ऑन रोड पे ही लगा रखा है। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, ये रोड है और यहाँ पे पिंजरा डाल रखा है अंदर पे, ठीक है। और यहाँ पे चलते हैं आगे और ये देखिए आप यहाँ पे ना, ये देखिए तो कुछ इस तरीके का ये छोटा पिंजरा है और ये पिंजरा होता है तेंदुआ। बाघ जो है, बाघ काफ़ी बड़ा होता है ना, और ये छोटा है तो ये तेंदुआ तेंदुआ या बाघ उसका साइज़ जो है काफ़ी बड़ा नहीं होता है, क्योंकि बाघ जो होता है ना उसका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, उसका पिंजरा इससे डबल होता है। और ये है तेंदुआ का, ठीक है। तो यहाँ पे ये लगा रखा है तेंदुआ के लिए और इसके पीछे जो है इस तरीके से इसको वन विभाग की टीम ने लगा रखा है। ओए चुप। और इसके पीछे जो है ना कुत्ता रखा गया है, आला, ये देखिए आप। और यहाँ पे ऑन रोड पे ये लगा रखा है, देखिए आप। तो मुझे तो लगता नहीं है, इसको चार दिन हो गए हैं करीब यहाँ पे लगाए गए, नहीं एक हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो गया है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे ये पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे ना ऑन रोड पे गाड़ी चलती है, चलती रहती है, तो यहाँ पे कोई चांस नहीं है कि यहाँ पे तेंदुआ आएगा और इसके अंदर फंसेगा, क्योंकि इसके लिए जो है ना थोड़ा सुनसान एरिया चाहिए, शांत एरिया, जहाँ पे कि तेंदुआ आसानी से आ पाए। लेकिन फिर भी यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया है वन विभाग वालों ने कि यहाँ पे लगा रखा है। और यहाँ से ये जो है ना, जैसा चूहा का बिल होता है ना, चूहे का, तो सेम ऐसी है इसका प्रोसेस। तो इसके अंदर से इसके अंदर जाएगा, वहाँ देखो कुत्ता, ओए ये देखो वहाँ ब्रेड ब्रेड डाल रखे हैं, सामने वो कुत्ता बैठा हुआ है, थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा आपको। हाँ भाई क्या कर रहा। तो यहाँ से जैसे ही जाएगा ना, उस पर जैसे ही पैर पड़ेंगे ना बाघ के, उस पर झपटेगा, यहाँ से तेंदुआ जाएगा ना अंदर, तो ये एकदम से ऑटोमेटिक यहाँ से डाउन हो जाएगा, मतलब नीचे हो जाएगा, और फिर इस पर पिंजरे में तेंदुआ या बाघ फंस जाएगा, है ना। तो इसका ये प्रोसेस है यहाँ पे। तो आज आपने देखा होगा कि पहाड़ों में uttarakhand में कैसे तेंदुआ और बाघ को पकड़ा जाता है इसके अंदर।